पता है दोस्तों, कभी कभी इंसान इतना मजबूर हो जाता है, कभी कभी इंसान इतना मजबूर हो जाता है, ना चाहते हुए भी अपनों से <laughs> दूर हो जाता है, ना चाहते हुए भी अपनों से दूर हो जाता है। लेकिन मुझे एतवार नहीं, लेकिन मुझे एतवार नहीं अपनों का, लेकिन मुझे एतवार नहीं अपनों का। <laughs> मजबूरी में हर इंसान हद से ज़्यादा मजबूर हो जाता है। <laughs> मजबूरी में हर इंसान हद से ज़्यादा मजबूर हो जाता है। <laughs> आपने गौर किया होगा दोस्तों, कभी कभी हम ये सोचते हैं कि यार हमने जिसको प्यार किया था वो तो हमें मिला ही नहीं, क्योंकि हर इंसान ये सोचता है, एक वक्त आता है हर इंसान ये सोचता है कि यार जिसको मैं चाहता हूँ दिलो जान से, काश वो मेरा हमसफ़र बन जाए। लेकिन वक्त की नज़ाकत को कुछ और ही मंजूर होता है, लेकिन वक्त की नज़ाकत को कुछ और ही मंजूर होता है। और सोचूं क्यों मैं इतना, और सोचूं क्यों मैं इतना उस सपने के लिए जो हकीकत बनते बनते वक्त के साथ चकनाचूर हो जाता है, वक्त के साथ चकनाचूर हो जाता है। <laughs> पता है, किसी महान गालिब ने ये कहा था कि किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, कभी ज़मीं तो कभी आसमां नहीं मिलता। <laughs> पता है दोस्तों, कभी कभी हम खुद को पाने के चक्कर में खुद ही को ही भुला देते हैं। कभी कभी हम खुद को पाने के चक्कर में खुद ही को ही भुला देते हैं। चाहिए थी जो खुशी हमें जीते जी, उसको पाने के लिए है हम। चाहिए थी जो खुशी जीते जी, उसी को पाने के लिए हम अपने आप को हमेशा हमेशा के लिए सुला देते हैं। अपने आप को हमेशा हमेशा के लिए सुला देते हैं। और नफ़रतें क्यों करूं मैं, और नफ़रतें क्यों करूं मैं ए जालिम, और नफ़रतें क्यों करूं मैं ए जालिम तुझसे। <laughs> तूने अपनी यादों के सिवाय मुझे दिया ही क्या है, तूने अपनी यादों के सिवाय मुझे दिया ही क्या है। और कहता है तू अपने गम मुझे दे दे, मेरी खुशियाँ ले ले। और कहता है तू अपने गम मुझे दे दे, मेरी खुशियाँ ले ले। ए पगले, इन आंसुओं के सिवाय तूने मुझे दिया ही क्या है। <laughs> इन आंसुओं के सिवाय तूने मुझे दिया ही क्या है। सालों बाद मिले हम, सालों बाद मिले हम उस मोड़ पर, सालों बाद मिले हम उस मोड़ पर, जिस मोड़ पर हम तुझे हमेशा के लिए छोड़ आए थे। <laughs> और वापस उसी मोड़ पर, और वापस उसी मोड़ पर तुझे पाने के लिए हम अपने लोगों को हमेशा हमेशा के लिए <laughs> छोड़ आए हैं। हम हमेशा हमेशा के लिए छोड़ आए हैं। <laughs> तो शब्दों को समझना पड़ता है हमें। कभी कभी क्या होता है पता है आपको, शब्द एक ऐसी छाप छोड़ जाते हैं कि वो मजबूर कर देते हैं हमें बीती हुई ज़िंदगी को याद दिलाने के लिए। जो शब्द होते हैं, कुछ शब्द तो ऐसे हैं कि जब वो दिल पे गड़ जाते हैं ना, तो जख्म हद से ज़्यादा <laughs> बढ़ जाते हैं, तो जख्म हद से ज़्यादा बढ़ जाते हैं। <laughs> एक मेरे मित्र मुझसे कहते हैं कि भाई मैंने अपने प्यार को भुला दिया। <laughs> एक मेरे मित्र मुझसे कहते हैं कि मैंने अपने प्यार को भुला दिया, तो मैं उनसे वापस कहता हूँ, पुराने जख्मों को कुरेद कर पगले, तूने तो अपने आप को ही रुला दिया। <laughs> तूने तो अपने आप को ही रुला दिया। दोस्तों, इस दुनिया में 90% लोग प्यार से पीड़ित हैं। 90% लोग प्यार से पीड़ित हैं। एक दिन ऐसे ही हम बैठे थे तो मेरे दोस्त मुझको अपनी लव स्टोरी बताते हैं और लव स्टोरी बताते बताते उनकी आंखों से आंसू निकल आते हैं। तो मैं पूछ पड़ा, मैंने कहा भाई इतना दर्द अगर तुम्हारे अंदर है दबा हुआ, तो यार तुमने तो एक हो जाना चाहिए था, आखिर क्या बात हुई जो तुम एक नहीं हुए। मैंने कहा यार टेल मी प्लीज़, मुझे बताओ, इतना दर्द तुम्हारे अंदर अगर है और तुम बेखौफ मुझे बता रहे हो क्योंकि तुम मुझे अपना समझते हो, तो आखिर हुआ क्या था जो मतलब तुम एक ना हो पाए। <laughs> तो पता है उसने क्या कहा? उसने कहा कि मैं तो उसको बहुत प्यार करता था, मैं उसकी नज़रों को देखने के लिए किसी भी हद तक गुजर जाता था, उसकी एक झलक पाने को मैं कुछ भी करने की हिम्मत रखता था, लेकिन उसने मुझे धोखा दिया, और ऐसा धोखा दिया कि उसने मुझे एक भी ना मौका दिया। मैं भी पूछ बैठा दोस्तों कि तुझे क्यों उसने मौका ना दिया, अगर तेरा प्यार इतना सच्चा था तो भाई तूने समझाना था उसको कि भाई प्यार करता हूँ मैं तुझसे और बेहिसाब करता हूँ। पता दोस्तों उसने क्या कहा? उसने कहा कि मेरी तरफ से तो हमेशा उसके लिए इतना प्यार था, मैं तो उसके कदमों पे ये सारा जहां रखने की हिम्मत रखता था, लेकिन जब उसकी सच्चाई मुझे पता चली तो मैंने खुद को रो रो कर ये बताया कि ये तेरे लायक नहीं है, कि ये तेरे लायक नहीं है। होता है कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि हम बता नहीं सकते हैं, लेकिन दिल ही दिल में वो चीज़ें घर कर जाती हैं। एक कहावत है ना कि तू भी बुरा नहीं मैं भी बुरा नहीं, बुरा तो ये वक्त है, तू भी बुरा नहीं मैं भी बुरा नहीं, बुरा तो ये वक्त है, तुझको और मुझको मिलता हुआ नहीं देख सकता ये ज़माना, क्योंकि ये बड़ा सख्त है। <laughs> क्योंकि ये बड़ा सख्त है। मेरे दोस्त ने ये कहा कि जब मैंने उसको कहा कि अब मैं तुझसे शादी करना चाहता हूँ, तो उसने ये कहा कि मेरे माँ बाप नहीं चाहते कि तू <laughs> उनका जमाई बने, और उन्होंने मेरे लिए एक अच्छा खासा रिश्ता ढूंढ रखा है। <laughs> तो मैंने अपने दोस्त से पूछा कि तूने क्या किया? तो मेरा दोस्त बोला कि मैंने अपने प्यार को ये कहा कि जा तेरे नसीब में मेरा प्यार नहीं है, कि जा तेरे नसीब में मेरा प्यार नहीं है, वादे और कस्में तू खाया करता था गुजरे ज़माने में, आज पता चला तू मेरा सच्चा प्यार नहीं है, तू मेरा सच्चा प्यार नहीं। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों प्यार बहुत हसीन है, प्यार बहुत हसीन है, और अगर प्यार अधूरा रह जाए तो इंसान के लिए ये बिगड़ी हुई मशीन है जो कभी सुधर नहीं सकती, जो कभी सुधर नहीं सकती। दोस्तों मैं इतना ही कहूँगा कि प्यार एक गंगा जल की तरह पवित्र है। प्यार में कोई शर्त नहीं होती, प्यार में मुश्किलें बहुत होती हैं, लेकिन कुछ शर्त पूरी करने के चक्कर में हमारा प्यार अधूरा रह जाता है। और अगर हमारा प्यार अधूरा रह गया तो हमने एक ही चीज़ सोचनी है कि हमने कभी प्यार ही नहीं करना है, <laughs> क्योंकि जो प्यार में पड़ गया <laughs> ना जाने वो जीते जी क्या क्या कर गया, <laughs> ना जाने वो जीते जी क्या क्या कर गया।